IPL 2024 शुरू होने में अब कुछ ही दिन शेष बचे हैं। इससे पहले BCCI ने आईपीएल के नियमों में कुछ बड़े बदलाव किए हैं। तो चलिए जानते हैं कौन सा नियम है जिसे BCCI ने इस सीजन में बदला है। BCCI ने इस साल जो सबसे बड़ा बदलाव किया है वो है रिव्यू सिस्टम में बदलाव। जैसा कि आप जानते हैं, आईपीएल में कुछ टक्कर के मुकाबले देखने को मिलते हैं और अंपायर की एक गलत decision से पूरा मैच पलट जाता है। आईपीएल के इस सीजन में कुछ ऐसी गलती न हो सके, इसके लिए BCCI नया स्मार्ट रिप्ले सिस्टम ला रहा है। आपको बता दें, इस नियम को लाने का मकसद फैसले में गलतियों को रोकना है। मीडिया रिपोर्ट्स के अनुसार स्मार्ट रिव्यू सिस्टम से गलती कम होगी और इससे तीसरे अंपायर को फैसला लेने में आसानी होगी। रिव्यू सिस्टम के लिए मैदान पर हॉक आई के आठ हाई स्पीड कैमरे लगाए जाएंगे और दो कैमरा ऑपरेटर तीसरे अंपायर के पास भी होंगे। इससे टीवी अंपायर को सीधे इन दो ऑपरेटरों से इनपुट मिलेगा। नए सिस्टम से टीवी अंपायर विजुअल का और अच्छी तरह विश्लेषण कर पाएंगे। इस स्मार्ट रिव्यू सिस्टम के तहत विजुअल स्क्रीन पर क्लियर दिखेंगे और इसमें और इसमें स्प्लिट स्क्रीन का ऑप्शन भी रहेगा, जिससे decision लेने में आसानी होगी। इससे अंपायर अलग अलग एंगल में साफ विजुअल देख सकेंगे। आपको बता दें, इस स्मार्ट रिव्यू सिस्टम का उपयोग पहले ही इंग्लैंड की द हंड्रेड लीग में किया जा चुका है। अब आपकी इस पे क्या राय है, हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं।
अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें। यदि आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज Cricket Winner को फॉलो करें और यदि यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमें सब्सक्राइब करें और वीडियोस को शेयर करना ना भूलें।